या अच्छे दिखे अब जो हमारी टोपिक है अब हम जानेंगे लाइट इमीटिंगड़ायोट के बारे में यह भी हमारा ECD क्या है और Semiconductor diode के बारे में है Semiconductor diode के बारे में है यह यह भी हमारा एए अब Light Emitting diode के बारे में जानते हैं कि Light Emitting डायोड जो थी है वो क्या होता है देखें देखें प्रकास उत्त्रजक डायोड यानि कि प्रकास उत्त्रजक डायोड या एल एडी ऐसे पियन देंग्सन ऐसे पियन संदी डायोड होते हैं जो चालन यानि कि अग्रबायस की अवस्था की अवस्था में प्रकास का उत्त्रजन करते हैं प्रकास का उत्त्रजन करते हैं देखें लाइट इमिटिंग्स डायोड ऐसे पियन संदी डायोड होते हैं जो चालन यानि कि फारवर्ड बायस की अवस्था में प्रकास का उत्त्रजन करते हैं ठीक है? दिखे एक डायोड किस प्रकास से प्रकास का उसरजन कर सकता है? एक अगर वायस डायोड में जंक्संस के पास वाले छेत्र में एलेक्ट्रान वा होल्स का पुना सन्योग यानि कि एलेक्ट्रान होल्स का री कंबिनेशन होता रहता है और इस एलेक्ट्रान और होल्स क सन्योग से इलेक्ट्रान उच उज्जा अस्तर यानिकी हायर एनर्जी लेवल हायर एनर्जी लेवल के चालन बेंड के चालन बेंड यानिकी कंडक्शन बांड से निम्न उर्जा अस्तर यानिकी लो एनर्जी लेवल के सन्योजी बेंड के सन्योजी बेंड यानिकी वैलेंस बेंड आता है देखें दोनों उर्जा अस्तरों की उर्जाओं में अंतर जो डिफ्रेंस डिफ्रेंस इनर्जी लेवल के बराबर उर्जा का उत्सर्जन एमिसन होता है यानिकी उत्सर्जन होता है देखें यह उर्जा उस्मा वा प्रकास हीट एंड लाइट की रूप में उत्सर्जित होती है सिलिकान और जर्मेनियम में अधिकांस उर्जा उस्मा के रूप में उस्सर्जित होती है किसमें सिलिकान और जर्मेनियम में अधिकांस उर्जा उस्मा के रूप में उस्सर्जित होती है तथा प्रकास के रूप में उस्सर्जित उर्जा नगर्ड होती है किन्तु कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिनमें प्रकास की उसर्जन काफी मात्रा में होता है कुछ पदार्थ ऐसे होंगे जिनमें प्रकास उसर्जन काफी मात्रा में होता है ऐसे पदार्थ का उधारड है उधारड देख लीजिए ऐसे पदार्थ का उधारड SP यानि कि Gallium Arsenide Phosphide उसके बाद आपका Gallium यानि कि Gallium Phosphide आदी अता LED बनाने में इन पदार्थों का प्रियोग किया जाता है क्या किया जाता है LED बनाने में LED बनाने में इन पदार्थों का इन पदार्थों का प्रियोग किया जाता है ठीक है देखें LED की forward voltage उती है वो लगबग 1-2V के मद होती है क्या होती है forward voltage उती है 1-2V के मद होती है LED को परिपत में लगाते समय उसके स्रेडी में प्रतिरोध लगाना चाहिए LED को अगर हम सर्कीट में लगाते हैं तो उसके स्रेज में यानि कि इस रेडी में हमें क्या लगाना चाहिए रेजिस्टेंस लगाना चाहिए जिससे लेडी में प्रवाइत होने वाली धारा सिमित रहे तथा लेडी नस्ट नहो लेडी नस्ट नहो इसके लिए हम रेजिस्टेंस का प्रियोग करते हैं देखे, CQY-118 वो CRY-24 LED के उधारण है, डायोड में प्रकास का उत्सर्जन होता है, देखे, यह हमारा डायोड है, और प्रकास का उत्सर्जन हमें दिखाना है, तो इस प्रकार से दिखाते हैं, और LED का प्रतिक है यह हमारा, ठीक है, यह हमारा डायोड है, और यह देखे, ए, पी, सी, डी, ए, एफ, जी, यह क्या है, यह हमारा है LED की प्रतिक, और यह हमारा सब्त खंडिय डिस्प्ले, यह हमारा है सब्त खंडिय डिस्प्ले, देखे, थोड़ा LED की फीचर्स के बारे में जान लेते हैं, कि LED की फीचर्स क्या क्या होते हैं, यानि की विसेस्ताय क्या क्या होती हैं, तो देखे, LED एक छोटे अकार की युक्ती है, LED को एक ग्रूप में कई LED हो मिला करके अंक या वर्ड माला के चराल पावेट यानि परदासित किये जा सकते हैं, ठीक है, फिर दूसरा देखी है हमारा, यह बहुत कम बोल्टेज, लगभग 1.5 बोल्ट पर कारे करती है, बहुत तेजी से आन या आफ किया जा सकता है, जो प्रकास की मातरा को बोल्टेज परिवर्टित करके कंट्रोल किया जा सकता है, फिफ्ट नमबर देखते हैं क्या उता है यह मजबूत युखती है यानि कि इस्ट्रॉंग डिवाईस है तथा जटके सोक्स से सकती है यानि कि जटके से सकती है से सकती है पर देखेंगे हम सिक्स नुमबर तो तापमान बढ़ने पर भी भली बाती कारे करती है अगर टेंप्रेचर इंक्रीज होगी बढ़ेगा तो भी यहां बेहतर धंड से कारे करती है इसका ताप रेंज लगबग जीरो से लेके पचातर डिगरी सेंटिग्रेड तक हो होती है सेवेंथ नंबर देखते हैं इसको बनाना काफी असान है इसको बनाना काफी असान होता है एट नंबर है हमारा कई रंगों जैसे लाल रेड ग्रीन ओरेंज इत्यादी में उपलब्द होते हैं LED जी होता है कई रंगों में उपलब्द होता है जैसे लाल राग नारंगी में उपलब्द होता है नाइन्थ नंबर है यह सस्ती तथा कई वर्सों तक कारे कर सकने वाली युक्ति है यह जो है कई वर्सों तक कारे कर सकने वाली युक्ति कि हाइं आप देखें इसके एम थोड़ा अप्लिकेशन देख लेते हैं कि इसकले अनुप्रियोगYourDag कष़ों कषीं यह भी लेते हैं थोड़ा से जलदीज इस तो देखें इसका जो अनुप्रियोग है इंडीकेटर में करते हैं इंडिकेटर्स में, दूसरा हम करते हैं डिस्प्ले बोर्ड में, दिस्प्ले बोर्ड में, तीसरा हम करते हैं डिजिटल घडिया में, डिजिटल वाच में, डिजिटल वाचेज में इसका यूज किया जाता है, ठीक है तो यह हमारा हो गया light emitting diode के बारे में हम देख लिए कि light emitting diode क्या होती है तो फिर हम अगले class में आप से मिलते हैं तब तक